पालथी मार कर बैठो या फिर चौकड़ी मार कर बैठो। Sit cross legged. Sit cross legged. Sit cross legged. अपनी आस्तीन से नाक मत पोंछो। Don't wipe your nose on your sleeve. जाकर नाक साफ कर लो। Go and blow your nose. Go and blow your nose. अपने हाथ तौलिए से पोंछ लो। Wipe your hands with a towel. Wipe your hands with a towel. घर में घुसने से पहले पैरों को पोंछ लो या फिर साफ कर लो। Wipe your feet before you come into the house. Wipe your feet before you come into the house. अपने पैर पायदान से पोंछ लो। Wipe your feet on the doormat. Wipe your feet on the doormat. एक चीज़ का ध्यान रखना, फीट दो पैरों को बोलते हैं और एक को हम बोलते हैं फुट। क्या आप अपने होमवर्क कर लिया? Have you all done your homework? Have you all done your homework? Brush कर लो या फिर मंजन कर लो। Brush your teeth. Brush your teeth. Same यहाँ पर जब सारे दांतों की बात कर रहे होते तो हम टीथ बोलते हैं और एक दांत की बात करते हैं टूथ होता है। जाओ, जाकर ब्रश कर लो। Go and brush your teeth. Go and brush your teeth. अपने बाल सही कर लो। Brush your hair. अपने बाल सही कर लो। Brush your hair. देखिए, आपको श्योर करना पड़ेगा कि आप इन सेंटेंसेस को बार बार रिपीट करेंगे। अगर आप रिपीट नहीं करेंगे तो आपको कोई भी इंग्लिश नहीं सिखा सकता है। इतनी मेहनत हम करते हैं तो इतनी आपको भी करनी पड़ेगी कि आप इन्हें रिवाइज़ करें और एक वीडियो को तीन से चार बार देखिए। अपने बाल झाड़ लो या फिर कंघी कर लो। Comb your hair. कुल्ला कर लो। Rinse your mouth.
Rinse your mouth. कुल्ला कर लो। Rinse your mouth. अब हम बात क्या करें, लाइक तो आपने कर ही दिया होगा। चलिए फिर भी एक बार हम याद दिला देते हैं। नीचे लाइक का बटन है, उसे प्रेस कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको डेली बेसिस पर इस तरह के सेंटेंसेस मिलते रहें। उन्हें ठीक से रखो। Put them in order. Put them in order. ठिनठिनाना बंद करो। Stop moaning. Stop moaning. Stop whining. Stop whining. अगर आप ऐसे ही ठिनठिनाती रही, if you keep whining, if you keep whining, तो मैं आपको कहीं नहीं ले जाऊंगा या ले जाऊंगी। I would not take you anywhere. I wouldn't take you anywhere. I wouldn't take you anywhere. क्या आपने मेरे पर्स से पैसे निकाले? Did you take any money out of my purse? Did you take any money out of my purse? नहीं, बिल्कुल नहीं माँ। No, not at all mom. No, not at all mom. क्या आप में मैनर्स नहीं हैं? Where are your manners? Where are yours manners? जब आपका बच्चा किसी बड़े के साथ गलत तरीके से बात बोलता है तो हम ये वर्ड यूज़ करते हैं sentence, where are your manners. गलत बात बेटा। Bad manner my dear. Bad manner my dear. गलत बात बेटा। ऐसा मत करो, यह अच्छी बात नहीं है। Don't do that, it's not nice. Don't do that, it's not nice. क्या आपको चोट लगी है? Are you hurt? क्या आपको चोट लगी है? Are you hurt? जब आपके किसी बच्चे को ऐसे चोट लगती है तो हम ये सेंटेंसेस यूज़ करते हैं। कहाँ चोट लगी है? Where are you hurt? कहाँ चोट लगी है? Where are you hurt? जब बच्चे की बॉडी पार्ट्स के बारे में पूछते हैं कि किस बॉडी पार्ट पर लगी है। आप कहाँ थे जब आपको चोट लगी? Where did you get hurt? Where did you get hurt?
अपनी टीचर से अच्छे से पेश आओ। Be nice to your teacher. अपनी टीचर से अच्छे से पेश आओ। Be nice to your teacher. Be nice to your teacher. जाकर अपना कमरा समेटो। बच्चे कमरा गंदा कर देते तो हम बोलते कि कमरे को समेटो। देन आप बोल सकते हो go and tidy up your room. Go and tidy up your room. अपना बिस्तर सही कर लो। Make your bed. अपना बिस्तर सही कर लो। Make your bed. जब बिस्तर को लगाने की बात करते हैं, बेड शीट बिछाने की, तो हम इस तरह से बोलते हैं। स्वीटी, मैं बर्तन धो रही हूँ, क्या आप इसे साफ कर देंगे please? Sweetie, I am doing dishes, could you clean it up please? आपको होमवर्क कब दिखाना है? When is your homework due? When is your homework due? जब हम बच्चे से पूछते कि आपको होमवर्क कब दिखाना है, कौन सी डेट को दिखाना है, तब ये बात करते हैं। और बच्चा बोलता है कल ही दिखाना है, तो हम बोल सकते हैं इट्स ड्यू टुमारो। कल ही दिखाना है, इट्स ड्यू टुमारो। थोड़ा सा और खा लो, फिर आप जा सकते हो। Just take a few more bites and then you are free to go. ओह, आपने मुझे फिर हरा दिया। Oh, you beat me again. Oh, you beat me again. खाने का समय हो गया है। It's dinner time. खाने का समय हो गया है। It's dinner time. माँ, डिनर में क्या बना है? Mom, what's for dinner? माँ, डिनर में क्या बना है? Mom, what's for dinner? अब ब्रश करने का समय है। It's time to brush your teeth. It's time to brush your teeth. अब बिस्तर में चलो। Now get in bed. अब बिस्तर में चलो। Now get in bed. Get in bed. चलो मैं आपको कंबल या चादर ओढ़ा दूं। Let me cover you with a blanket or sheet.
Let me cover you with a blanket or sheet. Poem सुनाओ। Recite a rhyme. Poem सुनाओ। Recite a rhyme. Recite a rhyme. अच्छे से सोना। Sleep tight. अच्छे से सोना। Sleep tight. यहाँ पर हम tie word use, tight word use कर सकते हैं अच्छे से सोने के लिए। उठने का समय हो गया। It's time to get up. उठने का समय हो गया। It's time to get up. Time to get up. नींद अच्छी आई? आप अच्छे से सोए? Did you sleep well और sleep well? Did you sleep well और स्लीप वेल? तुम रो क्यों रहे हो? Why are you crying? तुम रो क्यों रहे हो? Why are you crying? मुझे पोटी आई है। I need to poop. मुझे पोटी आई है। I need to poop. I need to poop. तो इसमें रोने की क्या बात है? What's there to cry? तो इसमें रोने की क्या बात है? What's there to cry? What's there to cry? Washroom में कोई है। The washroom is engaged. Washroom में कोई है। The washroom is engaged. कौन है अंदर? Who is in there? कौन है अंदर? Who is in there? Who is in there? मैं हूँ माँ। It's me mom. मैं हूँ माँ। It's me mom. देखिए, अगर सेंटेंसेस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी आप लोगों को मेहनत करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बार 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 बोलिएगा इन सेंटेंसेस को ताकि आप बिना सोचे समझे सेंटेंसेस बोल सके। कितना समय लगेगा? How long will you take? बस पाँच मिनट। Just five minutes. बस पाँच मिनट। Just five minutes.
जल्दी करो वरना ये पैंट में ही कर देगा। Hurry up or he will poop in his pant. Hurry up or he will poop in his pant. कमरा कबाड़ खाना बना रखा है या बना हुआ है। The room is mess. The room is mess. मैं तो बस खेल रही थी। I was just playing. मैं तो बस खेल रही थी। I was just playing. I was just playing. जल्दी से समेट दो सब। Quickly tidy up. जल्दी से समेट दो अब। Quickly tidy up. ठीक है माँ। Okay mom. ठीक है माँ। Okay mom. देखिए, आप में से बहुत सारे ऐसे बंदे जो वीडियो को देख तो लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते हैं।
तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि उनसे मिले हमें मोटिवेशन और आपको मिले इस तरह के डेली बेसिस पर सेंटेंसेस और आपकी इंग्लिश सुधर जाए। चीज़ों को सही जगह पर रखो। Put the things in order. Put the things in order. इसे कहाँ रखूँ? Where to put this. इसे कहाँ रखूँ? Where to put this.
Where to put this. यहाँ अलमारी में। Here in the closet. यहाँ अलमारी में। Here in the closet. देखो भैया जाग रहे हैं क्या? Check if brother is awake. Check if brother is awake. जा रहा हूँ देखने। Going to check. जा रहा हूँ देखने। Going to check. ये मम्मी और एक बच्चे की कन्वर्सेशन है जो शायद आपके घर में भी यूज़फुल हो सकती है। नहीं माँ, भैया तो सो रहे हैं। No mom, brother is asleep. नहीं माँ, भैया तो सो रहे हैं। No mom, brother is asleep.
जगा दो उसे। Wake him up. जगा दो उसे। Wake him up. Wake him up. वह जाग नहीं रहा है। He isn't waking. जब उठाने जाते हैं और नहीं जाग पाता है, वो नहीं जाग रहा होता है, तो हम बोलते हैं he isn't waking. वह ज़रूर गहरी नींद में होगा। He must be fast asleep. गहरी नींद को हम बोलते हैं फास्ट अस्लीप। वह ज़रूर गहरी नींद में होगा। He must be fast asleep. चलो मैं जगाती हूँ। Let me wake him. चलो मैं जगाती हूँ। Let me wake him. मैं उठ गया हूँ माँ। I am up mom. मैं उठ गया हूँ माँ। I am up mom. I am up mom. लो वह खुद ही उठ गया। See he woke up himself. लो वह खुद ही उठ गया। See he woke up himself. चलो सब लोग साथ में नाश्ता करते हैं। Let's have a breakfast together. Let's have a breakfast together. मेरी बात सुनो। Listen to me. मेरी बात सुनो। Listen to me. हाँ माँ बोलिए। Yes mom. हाँ माँ बोलिए। Yes mom. मेरे लिए एक गिलास पानी ले आना। Bring me a glass of water. मेरे लिए एक गिलास पानी ले आना। Bring me a glass of water. Video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।